Hello Friends, Welcome to Best English Classes, मैं हूँ प्रतीक तमर और आज हम पढ़ रहे हैं Henry Lewis Vivian Derozio की लिखी पोयम Song of the Hindustani Ministral दोस्तों ये एक Indian English Poit थे ना सिर्फ Poit बलकि एक Teacher और Journalist भी थे 17 साल की उमर में ये Hindu College Kolkata में English Literature और History बढ़ा रहे थे ये Romantic Poit से बहुत ज़ादा Influenced थे और इनकी Poitry की जो Main Themes होती है वो Patriotism और Nature होती है ये Bengal Renaissance के Pioneer में से एक है ये बहुत ही तारकिक बाते सोचते थे और अपने Students को भी कहते थे कि आप खुल के सोचें और सवाल पूछें आईए अब हम शुरू करते हैं इस Poem को पढ़ना जो की एक बलाड है यहाँ पे Struggle बताया गया है एक Hindustani Ministeral का Ministeral कौन है? ये एक Singer और Musician है जो राजाओं के Court में उन्हें Entertain करता है और राजपरिवार के Patronage पे ही जीता है इस Poem का जो ये Court Singer है ये बढ़ना दुखी है किसी बात को लेकर और उसकी जो लवर है वो उसको Cheer Up करने की कोशिश कर रही है उसे Praise कर, यहाँ पे Praise हो रहा है, तारीफ हो रही है उसकी Beauty की और उसके अच्छे Future की कामना की जा रही है इस Poem में Total Nine Stanza है हर एक LINE में Four Lines है Quartrain टाइप का सिस्टम है यहाँ पे, चौपाईया है पहले चार Stanza के अंदर Lover Describe करता है कि उसकी जो प्रेमी का है, उसकी Beauty Incomparable है किसी से तुलना ही नहीं हो सकती और वो तो Unique है और Last के Five Stanza में वो उसे Encourage करता है कि अपनी उमीद मत छोड़ो तो सबसे पहले First Stanza का मैं आपको Analysis देता हूँ First Stanza की Four Lines को एक बार हम बोलके देखते हैं आप भी मेरे साथ बोलिएगा तो जो First Four Lines है वहाँ पे वो डिस्क्राइब कर रहा है एक Beautiful महिला को जिसने काजल लगाया है, सुर्मा लगाया है अपने आखों के किनारे पर और वो कहता है कि तुम्हारी ये जो सुर्मे वाली आखे हैं ये एक तारे की तरह चमकती है तुम्हारे बाल एकदम काले हैं और तुम्हारे बाल जो हैं उनको गुलाब से सजाया है और narrator यहाँ पे कह रहा है कि सिर्फ ये महिला ही है जो कि उसकी इकलौती दिलदार है यानि उसकी बिलवेड है अब हम नेक्स टेंजा देखते हैं नेक्स टेंजा है दिलदार अब यहाँ पे सेकंड स्टेंजा में वो कह रहा है कि तुम मेरी दिलदार हो और मेरी दिलदार तुम्हारी जो ब्यूटी है उसको मैं कंपेर करता हूँ ओमान के समुदर में जो मोती पाए जाते हैं उनसे ओमान के सी में बहुत सारे कीमती बेश कीमती मोती है पर कोई भी मोती ऐसा नहीं है जो कि तुम्हारी beauty के सामने मेरी प्यारी कश्मीरी girlfriend तुम्हारी beauty के सामने टिक पाए तो यहाँ पे ओमान का जिकर किया गया है क्योंकि उस समय जो middle ages थी तब ओमान और इंडिया के बीच में बहुत वैपार होता था और वहाँ से pearls आते थे यह था हमारा second stanza अब हम देखते हैं third stanza को अब वो आगे example देता है कि जो बुश्रा नाम की जगे हैं वहाँ पे roses पाए जाते हैं अब यह Iraq में है बुश्रा वहाँ पे बहुत सारे गुलाब पाए जाते हैं और बहुत सारी सुन्दा लड़कियों की एक कामना होती है कि वैसे गुलाब उन्हें चाहिए पर कोई भी गुलाब जो इसकी girlfriend है उसका जो शर्माना है blushing है जो उसके cheeks पे आती है उसका मुकाबला नहीं कर सकता कोई गुलाब इतना खिलावा नहीं हो सकता तो यहाँ पे rose की image को use में लिया गया है एक लड़की की खुपसूरती बताने के लिए तो पहले East Asian cities के साथ में भी इंडिया का बहुत trade link था अब अगला stanza देखते हैं अब इस अगले stanza में lover ensure कर रहा है अपनी प्रेमिका को के जो green kingdom है जहाँ पे की sunny skies है सारे वहाँ के young लोग तुम्हें पसंद करेंगे तुम्हारे magic को और तुम्हें welcome करेंगे और वो mesmerize हो जाएंगे तुम्हारे music से और तुम उन सब का दिल जीत लोगे lady और lover दोनों ही ministrals है और इन्हें royal patronate चाहिए अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए अब हम next paragraph ठीखेंगे, next enza Around us now there is but the night, the heaven, alone above But soon we will dwell in cities bright, then cheer thee, cheer thee, love फिर वों कहते हैं कि हम अभी भले ही अंधेरे से घिर गए हैं पर फिर भी आशा की किरन है और मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं मेरी lady love के उपर सिर्फ स्वर्ग है, जन्नत है हमें किसी पर depend नहीं होना पड़ेगा किसी royal patronage के लिए हमें depend नहीं होना पड़ेगा और मैं तुमसे वादा करता हूं कि हम दुनिया के सभी famous cities में रहेंगे इसलिए cheer up हो जाओ मेरी प्यारी, आशा मत छोड़ो अब वो आगे कहता है कि हम इंसानों का जो दिल है वो eternally blessed है आशा से और positivity उसमें से spring करती है, मतलब निकलती है जो generations रही है human races की, वो हमेशा आशा के बल पर ही survive कर पाई है positive thinking के बल पर ही survive कर पाई है इसलिए तुम अपने जो sorrows हैं उनको side में रखो मैं guarantee लेता हूं कि जल्दी ही हम बड़े-बड़े राजाओं के courts में perform करेंगे यहाँ पे lover एकदम positive है और वो चाहता है कि उसकी beloved भी positive रहे और इसलिए वो अपने इस melodious गीत से उसको cheer up कर रहा है अब next देखते हैं अब वो फिरसे उसे reassure कर रहा है कि जल्दी ही जो हमारे musical composition है वो महलों के hall में बजेंगे हमारे गीत गाये जाएंगे वो उसे cheer up कर रहा है कि हमारे दुख जल्दी ही खतम हो जाएंगे और फिरसे अच्छे दिन आएंगे वो उसको कहता है कि तुम रो मत यहाँ पे एक तरीके से वो Shakespeare का जो एक famous metaphor था कि सारी दुनिया ही एक stage है यानि कि सारी दुनिया हमारा घर है वो वाली बात वो यहाँ पे काम में ले रहा है कह रहा है हम किसी एक royal family पर depend नी रहेंगे सारी दुनिया ही stage है हम लोग साथ में अलग-अलग जगे जाएंगे visit करेंगे हम अपना जो experience करेंगे sorrow और joy वो साथ में enjoy करेंगे और हम लोग जिन जगों पे जाएंगे वो लोग हमें प्यार करेंगे लोग हमारे music को पसंद करेंगे अब next last answer में वो कहता है like birds from land to land we will range and with our sweet sitar our hearts the same though worlds may change we will live and love दिलदार अब इस last answer में वो कहते हैं कि they will migrate वो migrate करेंगे एक जगे से दूसरी जगे जैसे कि पक्षी करते हैं और साथ में अपना सितार लेके जाएंगे और उसे बजाएंगे और हम अपनी इस कला को जिन्दा रखेंगे हमारे दिलों में शुद्धता है और innocence है इससे एक magic create होगा और लोग हमें पसंद करेंगे ये दुनिया भले ही बदल जाए पर एक दूसरे के लिए जो हमारे मन में प्यार है वो कभी नहीं बदलेगा लवर को पूरा विश्वास है अपनी आर्ट पे और वो अपनी दिलदार को कह रहा है कि तुम disartan मत हो हमें एक नई दुनिया बसाएंगे जहां प्यार होगा और music होगा अब इस पोयम की rhyme scheme क्या है A, B, A, B और इसमें quatrains है nine stanzas है simli और imagery हमें देखने को मिलती है जैसे यहां पे starting में ही प्रेमिका की आँखों को एक तारे के साथ compare किया गया है कि वो sparkle करेगा उसके शर्माने को fool के साथ compare किया है rose के साथ और खुद को जो ministrals होते है जो गाना गाने वाले होते है उनको चिडिया के साथ compare किया है साथ ही इसमें imagery भी हमें बहुत अच्छी देखने को मिलती है I hope यह poem आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी चैनल पे नए हो तो प्लीज इसे subscribe करो और bell button को hit करो English literature के बहुत सारे videos आपको हमारी playlist में मिल जाएंगे यह चैनल आपके बड़े काम का है वीडियो पसंद आया है तो like करो comment box में अपना feedback दो और अपने friends के साथ इसे share भी करो फिर मिलेंगे all the best for your exams